बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। बहुत ही स्पेशल और मज़े की रेसिपी और झटपट ही तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे एक चौथाई कप हमने लिया है कुकिंग ऑयल का और इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको हमने यहाँ पे अच्छे से करना है रोस्ट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने कुछ वेजिटेबल्स ऐड करनी है, तो उनमें सबसे पहले हमारे पास गाजर, जिसको हमने बारीक लंबाई में काट लेना है और इसको हमने हल्का सा रोस्ट करना है। और उसके साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। देखें साइज़ आपने और कटिंग जो है वो सभी वेजिटेबल्स की सेम करनी है। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे बंद गोभी। चलें जी, ये सभी चीज़ें जो है एक एक प्याली हमने ऐड करनी है और बहुत ज़्यादा इसको हमने कुक नहीं करना, ठीक है। लो से फ्लेम के ऊपर इनको हम पकाएंगे। अब यहाँ पे इसमें नमक ऐड करेंगे हम हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून इसमें हम ऐड करेंगे काली मिर्च। ये दो मसाले इसके अंदर ऐड करेंगे और कोई भी हमने देसी मसाला इसके अंदर ऐड नहीं करना। वन टेबल स्पून इसमें सोया सॉस ऐड कर देंगे और वन टेबल स्पून इसमें हम चिली सॉस ऐड कर देंगे और ये है हमारे पास सिरका वन टेबल स्पून, ठीक है। तीनों मसाले, ये तीनों जो सॉस हैं इसके अंदर बहुत ज़रूरी है, इनकी खुशबू, इनका फ्लेवर हमें इस रेसिपी में ज़रूर चाहिए। अब यहाँ पे हमने ऐड करने हैं इसमें तीन अदद अंडे, जिनको हम पहले अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इस तरह से बीच में थोड़ी जगह बना के हम इसको ऐड कर देंगे, ठीक हो गया। अब ये रेसिपी मतलब कि इतनी मज़े की बनेगी ना कि इंशाल्लाह आपका दिल खुश हो जाएगा। और इसको हम अब थोड़ा सा पका लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि इसमें स्पाइसेस बहुत कम जाते हैं इस रेसिपी में, ठीक है। बहुत ज़्यादा आपने मसाले ऐड नहीं करने, तो नमक भी थोड़ा सा लाइट रखना है क्योंकि सॉसेस के अंदर भी नमक होता है। अब यहाँ पे हम इसमें एक प्लेट भर कर वाइट राइस की ऐड कर देंगे जिनको हमने बॉयल किया हुआ था और इसकी हल्के हाथों हम करेंगे मिक्सिंग। तो शानदार Egg Fried Rice जो है हमारे तैयार हैं, बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही टेस्टी। और ये ऐसी चीज़ है कि हम प्लेट भर भर कर भी इसे खाएँ तो जो है पेट नहीं भरता, क्योंकि ये बहुत ही लाइट होते हैं, बहुत ही खुशबूदार होते हैं और बहुत ही शानदार इसमें से फ्लेवर आपको मिलता है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, बहुत ही शानदार Egg Fried Rice Recipe तैयार है। दुआ में रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, प्यारा सा खूबसूरत सा कमेंट ज़रूर कीजिए और हमें बताइए किसी भी रेसिपी में कि हम इसको मज़ीद किस तरह से इंप्रूव कर सकते हैं, किस तरह से लुक्स के लिहाज से, टेस्ट के लिहाज से। दुआ में रखिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।